सो हेलो दोस्तों कैसे हो आप सब स्वागत करता हूँ आपका आमारी इस प्यारे सी यूट्यूब चैनल मायूप जोन में आज इस पतना इन्वोसिटी इंट्रेंस एक्जाम का जो प्रेप्रेशन में करवा रहा हूँ उसका आज नेक्स्ट लेक्चर होने वाला है तो आप लोग पूरी वीडियो में बने रहना ये सब सारी इंपोर्टेंट कोश्चन में करवा रहा हूँ आपने प्रिवियस वीडियो नहीं देखें तो आप लोग उसको देख लेना वो भी इंपोर्टेंट है तो चलिए दोस्तो बीना टाइम पास किये हम इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं तो दोस्तो आज की वीडियो का पहला कोश्चन है मुख्य मंत्री की नियुक्ति कौन करता है So easy question, अंसर बताइते हैं काफी important question थो इसको धियान देना option number A, free on, oxygen, carbon, nitrogen, कौन सी gas इसका अंसर बताने की कोशिस करो अपने से नहीं आता है फिर भी तुक्का मारो तो दोस्तो इसका सही अंसर हो जाएगा option number A, free on ठीक है, याद कर लेना important question है one of the most important question, next question हम लोग देख लेते है and next question आपका है कि अश्मिय वहाशा में, मुदृत प्रथम पुष्टक की लेखा कौन थे, असमिय वहाशा में, मुदृत प्रथम पुष्टक की लेखा कौन थे option number A, आत्मराम सर्मा, महिंद्र प्रकास सर्मा, राधे स्याम सर्मा, मोतिलाल, क्या हो जाएगा इसका अंसर, guess करिए तो इसका अंसर हो जाएगा आत्मराम सर्मा आपसन नमबर ए याद के ले ना नेक्स कुश्चन और ये नेक्स कुश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है लोहे पर जंग लगने का उसका भार आपसन नमबर ए बढ़ता है loser 2 अत्याधिक बढ़ता है loser 3 कम हो जाता है जब लोहे पर जग लगता है तो क्या होता है लोहे का भाहर बढ़ता है बहुत ज़्यादा बढ़ता है बहुत कम जाता है थोड़ा सा कमता है क्या होता answer बताजिये और旅 पॉन समच के अनसर दीजेगा और बढ़ जाता है, option number आपका आंपका सही हो जाएगा बढ़ता है और ज्यादा नहीं बढ़ता लेकिन बढ़ता जरूर है ऐसा कियो होता है इसमें जो oxygen का मात्रा होता है इसमें add हो जाता है जब जंग लगता है लोहे पे तो इसे लिए यह बढ़ जाता है तो इसका सभी अंसर हो जाएगा option नमबरे option देख लेते हैं क्या हो जाएगा चेक कर लेते हैं आपसन नमबरे सही है next question हम लोग देखते हैं बिस्व में next question बिस्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजूली माजूली याद लखना माजूली असम के किस जीले में स्थित्थ है असम के किस जीले में माजूली स्थित्थ है option नमबर वन पातालपूरी बी दाड़्जलिंग सी मुन्नवारी बी सिवसागर कहां है बताईए ग्रिश करिए खुद चे तो दोस्तों इसका सही अंसर हो जाएगा option नमबर वन पातालपूरी तो इसका अंसर चेक कर लेता है तो कौन है माजूली और कहां स्थित्थ है तो असम में असम में कहां पतालपूरी में याद रखना ठीक है ऐसे करके याद हो जाएगा आपको तो इसलिए मैं कहता हम आप लोगों को अपने से कोशिस करो अंसर देने का अगर गलत हो जाएगा तो नेक्स टाइम अगर आप दोगे तो आप वह गलती दोहराओगे नहीं कि बार बार कोई गलती दोहराता नहीं है नेक्स कोशन हो जाएगा द्वानी की चाल अधिक्तम किसमें होती है साउंड का स्पीड सबसे ज्यादा कहां होता है और अप्शन नम्बर ए श्टिल में और अप्शन नम्बर वी इसको याद कर लेने इंप्वाटेंट वह भी है नेक्स क्वेश्चन यह है किसे भविस्तिकी धातु कहा जाता है भविस्तिकी धातु मतलब क्या समझ रहे आप लोग जो अभी नहीं है भविस्तिका धातु है टाइटेनियम लेड मर्करी प्लेटीनम अप्शन क्या हो लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कौन सा तत्वे सौ्थंतर अवश्था में पाया जाता है औप्शन दिया गया सलफर सोडियाम हीलियाम वरेलियम साइट क्वेश्चन यह सब याद होना चाहिए वेसिक कोश्चन है अनि इप्वॉट्एंट कोश्चन है करके बताइए क्या सलफर या सोडियम जी हाँ अगर आपने सलफर बोला है तो आप पिलकुल सही हो आपका अंसर सही है ऑप्शन नमबर यह हो जाएगा है चेक कर लें तो इसका अंसर क्या है ऑप्शन नमबर यह सही है चलिए नेक्स देख लेते हैं भारत के उपगरा प्रच ड्री कोटा में यह स्तित्थ है या दकर लेना यह इंपनेंट कोशन जिसको नशर चेक कर लेते क्या रशार नमबर यह दिया गया है इंग्रेज को सिर्फ नमबर यह देख ता does you does लॉर्ड डार्विन से दिया गिया है टॉप डिग डिड डिया गिया है जॉर्ज डॉन कौन था वो अंग्रेज जो अध्यच्छ बनने आया था कॉंग्रेस का इंडिया में 1818 इस भी में तो दोस्तों अगर आपने अप्शन नमबर ए बोला है जॉर्ज यूले को तो ταंटरं संसद नियंत्रक तथा किसके माध्यम से करती है वह माध्यम मेडियम क्या है पहला है महा लेखा परिषक बी है लेखाकार सी है I far and D है प्राशास्फ्णिक अधिकारी तो इसका अनसर क्या हो जाआगा आप लोग बहुत अच्छा कोशुन है बहुत अच्छा भी वी तो जी हाँ दोस्तो इसका अंसर हो जाएगा माहालेखा परिचक जो है इसका माद्यम है नियंस रग किसका सारवजरनिक खरुचे पर नियंद्रर संसर नियंस रग कर लेते हैं और नमर के होना सही एक एक तो Excel आप लोग चलायोगे अपने laptop computer पर नहीं चलायो फिर भी याद कर लेना इस इसी वीडियो में अगर नहीं पता है तो दोस्तों इसका अंसर हो जाएगा option number A 256 अधिक से अधिक maximum ओके 256 हो सकते हैं column ठीक है याद कर लेना इसका अंसर चे कर लेते हैं option number A next question प्रिथवी के सबसे निकट तारा कौन सा है बताइए सबसे जो प्रिथवी अपना ग्रह है उससे सबसे जो निकट सबसे नियर में कौन सा तारा है तो दोस्तों क्या हो जाएगा दोगों को मैं पहले अटा देता हूँ आपके पास 50-50 वाला option छोड़ देता हूँ सुक्र एंड सनी को हटा दीजिए यह आपके पास बज़ जाएगा सुर्य या यम 50-50 है कोई एक सही है तो कौन होगा वो जी हाँ दोस्तों अगर आपने option number C आपने सन या सुर्य को चुना है तो आप बिल्कुल सही हो आपका अंसर हो जाएगा option number C सुर्य एंड चेक कर लेत इसका अंसर option number C चलिए next question देख लेते हैं next question है आपका science field से next question आपका है uranium cooperation of India कहां इस्तित्थ है uranium cooperation of India option number A दिया गया है जादू गोड़ा में B दिया गया है कानपूर में C दिया गया है पूने में and D दिया गया है सिक्किम में कौन सा हो जाएगा काहां इस्तित्थ है यह answer देने की कोशिस करिए अगर नहीं पता है फिर भी आपसे मैं हाठ जोड़कर बिंते करता हूं प्लीज अपने आपसे answer देने की कोशिस करिए and टेंशन नहीं लिजे आपका PDF आपको मिल जाएगा description में ठीक है तो इसका answer क्या हो जाएगा दोस्तों इसका answer हो जाएगा आपका जादू गोड़ा में यह जादू गोड़ा में स्थित्थ है Uranium Corporation of India ओके UCI next UCI and इसका answer check कर लेते हैं option number A सही है चलिए next question भारत का पहला परमानू reactor है वो कौन सा है question बुच रहा है आपको जाएगा उर्वर्सी अपसरा main का convey दोस्तों तो दोस्तों मैं दोगों को पहले ही हटा देता हूं main का and convey यह दोनों को मैं हटा देता हूं जो सही सही बताएगा वो comment कर देना मैं उसका नाम अगले वीडियो मुलूँगा तो दोस्तों इसका answer हो जाएगा भारत का पहला परमानू reactor अफसरा है ठीक है तो इसको याद रखना काफी अच्छा question है and इसका answer देख लेते हैं इसका answer option number V अफसरा हो जाएगा चलिए next question नौजवान भारत सवा के संस्थापक कौन थे नौजवान भारत सवा चंद्र सिखराजाद राजगुरू भागत सिंग दादा भाई नरोजी कौन थे इसके नौजवान भारत सवा के संस्थापक चुनिए इसमें 50 50 वाला उप्षान नहीं दूनगा वैसे मैं बता दूंच अंदे से खरा जाद नहीं थे राज गुरू भी नहीं थे दादा भाई न्रोजी भी नहीं थे तो आपको कौन थे भागटसी भचके कौन भागटसी तो भागटसी ही थे जो नौजवान वारत सवा का संस्थाफना किये थे ठीक है याद कर लिजेगा option number c next question राजिपाल को सफत्व राजि के उच्छ नियायाले का कौन व्यक्ति दिलाता है option number a मुख्य मंत्री b राष्टपती c मुख्य नियायदिस d प्रधान मंत्री आपका सही अंसर हो जाएगा मुख्य मंत्री राजिपाल को सफत्व राजि के उच्छ नियायले का कौन व्यक्ति दिलाता है और इसको याद कर लिजेगा ये सभी important question है ठीक है next question देख लेते हैं हम लोग इतना कम नहीं है and option number c दिया गया है तिन लाख बत्रीस जार दोसौन चालीस किलो मेटर असक्वाइर अपका ये तो नहीं से कोई होगा c and d तो इसको comment में आप लोग बताना ठीक है चलिए next question आप लोग देख लेते हैं and next question हर्स वर्धन अपनी धार्मिक सवा कहां किया करता था कहां किया करते थे तो औप्सन दिया गया है मतुरा में नमबर b दिया गया है परियाग में शी बरान शी option number d तामर लिप्ती में तो answer क्या हो जाएगा इसका इसका सही answer हो जाएगा आपका परियाग में किया करते थे ठीक है next question and आज की विडियो का last question है एक महान रोमिनी नाटक कदमबरी का लेखक कौन था ये सायद मैंने करवाया था ये फिर से आ गया और तो बता दिजिए रिविजन हो जाएगा आपका वानवट हर्सवर्धन वासकरवर्धन और बिंदुसार सायद ये आपको याद आए मैंने प्रिविएस वीडियो में अगर आपको वीडियो अच्छा जारा सा भी लगा हो तो आप लोग इसको सेयर करना आपने दोस्तों के साथ ये जिके सभी चीज के लिए इंपोर्टेंट है आपका जो एससी रेलवे बैंकिंग और कॉंपटेटिव एक्जाम्स और इंट्रेंस एक्जामनेशन के लिए ब आपके साथ तब तक के लिए अलविदा पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए